What is the remainder when 15 to the power 23 plus 23 to the power 23 is divided by 19? शेषफल ज्ञात करें जब 15 के घात तेईस प्लस मतलब पंद्रह के घात तेईस में जोड़ा जाए तेईस के घात उनतीस को और भाग दिया जाए उन्नीस से, कितना आएगा शेषफल? देखिए यहाँ पर सॉल्व किया गया है। पहली बात, एक सूत्र होता है कि जब ए के घात यन जो यहाँ पर दिखाया गया है, ए के घात यन प्लस बी के घात यन हो, यानी कि घात दोनों पे बराबर हो और जोड़ा जाए और उसको भाग दिया जाए किस चीज़ से, किसी चीज़ से अंक से भाग दिया जाए और वह अंक ये जो ए और बी के स्थान पर है उसको जोड़ने पर आया हुआ अंक हो तो उसका वो सदैव उससे कट जाता है, यानी कि शेषफल कुछ नहीं बचता है। तो यहाँ पर प्रश्न में पंद्रह पे घात तेईस और तेईस पे घात तेईस है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि एक अंक ए के जगह पे पंद्रह है और बी के जगह पे तेईस है प्रश्न में हमारे। तो ए और बी को जोड़ लेंगे, एक और बी को जोड़ने पे कितना आ रहा है पंद्रह और तेईस को जोड़ने पे हमारा अड़तीस आ रहा है और घात क्योंकि बराबर है इसलिए जोड़ देंगे इसको, तो जोड़ने पे अड़तीस आ रहा है और अड़तीस को जब हम लोग अड़तीस का जब हम गुणनखंड करेंगे तो किससे कटेगा अड़तीस, एक से कटता है, दो से कटता है, उन्नीस से कटता है और अड़तीस से कटता है। तो हमारा उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये उन्नीस से कटेगा कि नहीं, क्योंकि जाहिर सी बात है दिख रहा है उन्नीस से कटेगा, क्योंकि ए प्लस बी आ रहा है अड़तीस का गुणनखंड में उन्नीस आता है, तो इसका मतलब उन्नीस से कटेगा। इसी प्रकार आप जान लीजिए, अगर कोई भी सवाल दिया रहा है आपको, उसमें ए पयन प्लस बी पयन दिया रहा है और उसको पूछ दे कि वो किससे कटेगा, तो हमेशा वो जो ए और बी जो स्थान पर है वो उस उन अंकों को जोड़ लेंगे। अगर वो कटेगा तो दी हुई संख्या से अगर कट जाए ए प्लस बी का योग तो वो संख्या कट जाएगी और शेषफल कुछ नहीं बचेगा। ये हमेशा तब होता है जब घात पे घात जो दिया है वो ऑड रहे तब, यानी कि विषम रहे तब। यहाँ पे एन बराबर तेईस है। इस प्रश्न को एक बार और हम समझेंगे। दिया है कि शेषफल ज्ञात करें जब पंद्रह पर तेईस और तेईस पर तेईस घात को उन्नीस से भाग दिया तो क्या है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे पंद्रह और तेईस, इसका घात क्या है तेईस है, यानी कि एक विषम संख्या है। विषम संख्या हो तो इसका मतलब जो यहाँ पर पंद्रह, ये नीचे पंद्रह दिया गया है और बेस में यहाँ पर तेईस दिया गया है, इन दोनों को जोड़ लेंगे और जोड़ने के बाद अगर इससे कट रहा है वो, ये जो जिससे भाग देना है उससे अगर इससे कट रहा है तो उत्तर हमारा हो जाएगा कि इसका शेषफल कुछ नहीं बचेगा, यानी कि कुछ शेष नहीं बचेगा, पूरा पूरा कट जाएगा। यही कॉन्सेप्ट है। इससे जुड़े हुए बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं और बच्चे कठिनता में छोड़ देते हैं क्योंकि इसको सॉल्व करना असंभव है, बस कॉन्सेप्ट पता रहना चाहिए।